Hello friends, Preeti yummy recipes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैंने बहुत ही हेल्दी और टेस्टी Maggi atta noodles बनाए हैं। जिस तरह से मैं बनाऊंगा आप उसी तरह से घर पर बनाएं तो आपके नूडल्स बहुत ही टेस्टी बनेंगे और ये खाने में बहुत हेल्दी होते हैं क्योंकि हम यहाँ पर atta noodles का यूज कर रहे हैं और इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स डालेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने दो पैकेट Maggi atta noodles लिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। एक कढ़ाई लेंगे, इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल या छोटे दो चम्मच ऑयल। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें डालेंगे एक महीन कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। ये प्याज हमारी हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो गई है तो इसमें डालेंगे एक कटा हुआ गाजर और एक कटा हुआ शिमला मिर्च। इनको भी अच्छे से मिला देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम थोड़ा सा इनको भी फ्राई कर लेंगे। अब मिलाएंगे एक कटा हुआ टमाटर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी से नूडल्स का कलर बहुत अच्छा आता है। मसालों में एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच नमक। मसाले हमें बहुत कम यूज करने हैं क्योंकि हम इसमें मैगी पाउडर भी यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब सब्जियों को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं हम। तो मीडियम फ्लेम पे हमें इनको ऐसे ही फ्राई करना है थोड़ी देर तक, करीबन दो मिनट के लिए हमें इसको चलाते हुए ऐसे ही फ्राई करना है। ये सब्जियां हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं तो अब इसमें डाल देते हैं मैगी मसाला, क्योंकि यहाँ पर दो पैकेट हमने नूडल्स लिए हैं तो दो दो पैकेट मैगी मसाला डाल दें और इसमें एक कप पानी डाल दें। अब थोड़ा अच्छे से इसको मिला दें। गैस का फ्लेम अब हम हाई कर देंगे और इसको ढककर करीबन दो मिनट तक हम ऐसे ही पका लेते हैं। दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है पानी में। तो अब हम इसमें डालेंगे नूडल्स। नूडल्स को मैंने तोड़ लिया है। गैस का फ्लेम अब हम मीडियम या लो कर देंगे। तो लो फ्लेम पर फ्रेंड्स हम इसको करीबन दो मिनट के लिए फिर से ढक के पका लेंगे। और ये हमारे दो मिनट हो चुके हैं और अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो मैगी ऑलमोस्ट हमारी बन चुकी है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। गैस बंद कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखा फ्रेंड्स, इसको बनाना कितना आसान है और ये खाने में तो बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होती है। आप इसी तरह से घर पर अपना नूडल्स बनाएं। अगर आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ कमेंट करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।